आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, स्टडी Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नरेंद्र मोदी और व्लादिमीर पुतिन के बारे में। कुछ कहा है यहाँ पे व्लादिमीर पुतिन ने जिससे हर कोई चौंक गया है। चलिए बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों हम अपने ज्योग्राफी कोर्स की बात करेंगे। पहली बात तो 8 नवंबर को क्लास शुरू होगी, क्योंकि प्रतीक सर का कॉल आया था, थोड़ा सा तबीयत उनकी नासाज है और हम चाहते हैं कि ये ज्योग्राफी कोर्स आपको पता ही है इतना ज़बरदस्त होगा ये कि आप भूलोगे नहीं। इसके बाद ज्योग्राफी जो है ना आपके दिमाग में से छप जाएगी। तो तीन सौ रुपये का कोर्स है, बस ज्योग्राफी कूपन कोड बेटा यूज कर लो, ठीक है। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना, उसके बिना बहुत मुश्किल होगा, ठीक है। तो what Russian President Vladimir Putin has said about Indian PM Modi recently. तो आपको पता है कि दूसरी बार इस हफ्ते में रशियन प्रेसिडेंट ने भारत की तारीफ की है। बोला है कि भैया क्या सिटीजन्स हैं, इतना टैलेंट आपको दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा। क्या रिजल्ट दिया है, भारत नंबर वन डेवलपमेंट देखो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पे तारीफों की बौछार कर दी है। आपको पता ही है ना कि सात और आठ नवंबर को एस जयशंकर, जो कि हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, वो जा रहे हैं। कल जो है वो, जो जयशंकर हैं वो साउथ सॉरी साउथ अफ्रीका में एक्चुअली क्या हुआ ना कि <laughs> मुझे आज मैंने वो मैच देखा टी ट्वेंटी, तो साउथ अफ्रीका हार गई, तो दिमाग में वही है, तो इसीलिए <laughs> तो वही मैं कह रहा था कि मॉस्को जाएँगे। तो अब वही है कि क्या कहा है व्लादिमीर पुतिन ने। सबसे पहले तो ये टेंथ एनिवर्सरी है रशिया के historic society of national unity. तो पुतिन ने भारत को बहुत तारीफ की है और बोला कि Indians they are very talented and purposeful, और ये बहुत हेल्प करने वाला है डेवलपमेंट में। आप भारत को देखिए, इतने जबरदस्त लोग और जो इंटरनल डेवलपमेंट है वो कमाल है। विश्व गुरु बन सकता है भारत, और भारत को बहुत जबरदस्त रिजल्ट मिलने वाले हैं। भारत की पॉपुलेशन डेढ़ सौ करोड़ के करीब होगी, लेकिन रिजल्ट के मामले में उसको कोई पछाड़ नहीं पाएगा। अब बात यह है कि जो पुतिन कमेंट्स हैं, मतलब पिछले हफ्ते की अगर बात करें तो उन्होंने भी काफी ज्यादा तारीफ की तो और बोला था कि भारत के साथ हमारा रिश्ता बहुत जबरदस्त है और हम सदियों से हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, दशकों का साथ है हमारा, और कोई भी हमारे साथ इशू एज सच नहीं रहे। हमने हमेशा एक दूसरे को सपोर्ट किया और मैं पॉजिटिव हूं कि हम आगे भी आने वाले समय में भी हम सपोर्ट करते रहेंगे। और वही PM Modi की भी बड़ी तारीफ की कि इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है और जो भारत के लिए है, in the interest of his country, Bharat के लिए, भारत के हित में यहां पे जबरदस्त पॉलिसी जो है वो नरेंद्र मोदी ने बनाई है। यह भी बोला है कि भारत जो है वो एक विकास के पथ पर है, एक ब्रिटिश कॉलोनी से लेकर मॉडर्न स्टेट में। तो अब आपको पता है कि भारत और रशिया के संबंधों की बात करें तो न्यू दिल्ली की फॉरेन पॉलिसी का की पिलर है रशिया।
दोनों के जो रिलेशंस है कमाल रहे हैं। स्पेशली आप देख ही सकते हो कि यूक्रेन पर रशिया ने अटैक किया, इसके बावजूद रशिया की गलती थी इसमें, लेकिन इसके बावजूद हम वोटिंग से दूर रहे। भारत ने अभी तक रशियन इन्वेजन को कंडेम नहीं किया है और यही बोला है कि डिप्लोमेसी डायलॉग, डिप्लोमेसी डायलॉग दो डी यहां पे बताए हैं कि डी स्क्वायर डिप्लोमेसी डायलॉग से चीजें अगर ठीक कर सकते हैं तो कर लें, वरना हमको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। सितंबर में पुतिन और मोदी जी मिले थे शंघाई कोऑपरेशन साइडलाइंस, उसमें आपने देखा कि नरेंद्र मोदी को बधाई दी थी, पुतिन अपने ही अंदाज में बधाई दी थी कि हमारे यहाँ रिवाज है कि हम पहले जन्मदिन से पहले बधाई नहीं देते हैं, लेकिन आज मैं बधाई देना चाहता हूँ। PM Modi ने भी बोला था कि आज युद्ध का एरा नहीं है और व्लादिमीर पुतिन जो है वो बातचीत के एरा पे लौटे, है ना। तो ये चीज है। और व्लादिमीर पुतिन ने भी बोला था कि मुझे भी पता है कि आपकी पोजीशन क्या है, यूक्रेन में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है पता है मुझे, यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशंस क्या है आपको पता है, यूक्रेन पर भारत का स्टैंड। एक चीज आपको बता दूं कि देखिए ये सब है पॉलिटिक्स, आप समझिए इंटरनेशनल रिलेशंस ऐसे ही चलता है। व्लादिमीर पुतिन को पता है कि अगर भारत साथ नहीं देगा तो उनकी बैंड बजनी तय है। तो दो दिन बाद जब भारत ने एब्सटेन किया है, एक और रेजोल्यूशन आने वाला है, एब्सटेन किया भारत सारे रेजोल्यूशन में, तभी ये कमेंट्स आए हैं। अब हम सबको पता है कि मोशन रशिया ने स्पॉन्सर किया है कि एक कमीशन एस्टैब्लिश की जाए और जो मॉस्को क्लेम कर रहा है कि यूएस और यूक्रेन बायोलॉजिकल एक्टिविटीज कर रहे हैं लेबोरेटरी में, उस पर नकेल कसी जाए, ये रशिया लाने वाला है। अब आप, हम ये सबको पता है कि जो हमारे काउंसलर हैं ए अमरनाथ, भारत के परमानेंट मिशन जो यूनाइटेड नेशन में चल रहा है, बायोलॉजिकल वेपन्स कन्वेंशन में उनकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। और ये first non discriminatory disarmament treaty है कि वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन को हम पूरी तरीके से बैन करेंगे, है ना। तीन हफ्ते पहले भारत ने यह बोला कि हम बहुत ज्यादा चिंतित हैं जिस तरीके से रशिया और यूक्रेन वॉर जा रहा है, जिस दिशा में जा रहा है, बहुत ज्यादा चिंतित हैं, है ना। और रशिया चाहता था कि एक सीक्रेट बैलेट वोटिंग हो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में, ठीक है, कि मॉस्को जो इलीगल एनेक्सेशन करता जा रहा है यूक्रेन में। अब भारत ने बोला कि देखो हम एब्सटेन कर रहे थे, ठीक है, लेकिन अगर जरूरत पड़ेगी तो हम चीजों को आगे ले जाएंगे। तो रशिया के सब दिमाग में है, रशिया को पता है कि रेजोल्यूशंस आएंगे, भारत साथ नहीं देगा, तो भारत इसीलिए हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यही हमारा जबरदस्त फॉरेन पॉलिसी जिसकी तारीफ इमरान खान और हर कोई करता है। फिलहाल युद्ध आपको पता ही है, जहां था वहीं है, यूक्रेन जीतता जा रहा है, रशिया की बैंड बजी हुई है। हमारा शानदार जो ज़बरदस्त कोर्स है उसको आप जरूर अवेल करें। ज्योग्राफी परसों क्लास होगी, मिस ना करें। मैं आज स्टूडियो नहीं गया, आज और कल स्टूडियो नहीं जाऊंगा। इंस्टा फॉलो करिए, आपको पता ही कि मैं थोड़ा ट्रैवल कर रहा हूँ। चलिए, thank you so much.